अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी gud wale chawal बनाने की रेसिपी। तो फिर चलिए हम अपनी कुकिंग स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं gud wale chawal बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो ये देखिए, ये मैंने दो कप यानी कि 500 ग्राम बासमती राइस लिए हैं। इसको मैंने आधा घंटा पहले अच्छे से धोकर भिगो कर रख लिया है। गुड़ लेंगे हम सेम क्वांटिटी में यानी कि 500 ग्राम। आप मीठा अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये दूध लिया है मैंने एक कप। गुड़ को मैं दूध में पकाने वाली हूँ, आप दूध की जगह पर पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा नारियल लिया है मैंने इस तरह से स्लाइस में कटा हुआ। घी लिया है मैंने वन फोर्थ कप। और ये थोड़े से किशमिश मैंने लिए हैं, ये तकरीबन थ्री टेबल स्पून होंगे। और ये चौदह से पंद्रह मैंने बादाम लिए हैं जिसका छिलका मैंने उतार लिया है। और ये है सौंफ, इसको मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है, ये तकरीबन वन टीस्पून सौंफ है। और इलायची पाउडर लिए मैंने हाफ़ टी स्पून और ये मैंने चार लौंग लिए हैं। तो ये चीज़ें चाहिए हमें gud wale chawal बनाने के लिए। तो चलिए हम अपनी कुकिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर मैंने एक बर्तन में पानी ले लिया है। इसको हम पहले बॉईल कर लेंगे लीड लगाकर, और गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे। देखिए पानी हमारा बॉईल हो चुका है। इसमें अब हम चावल ऐड करेंगे। जो चावल हमने भिगो कर रखे थे वो इसमें डाल देंगे। चावल डालने के बाद एक बार हम इसमें चम्मच चला लेंगे और फिर इसकी लीड बंद करके इसे हम बॉईल होने देंगे। जब चावल में एक कनी रह जाएगी तब हम इसे छान लेंगे। चावल को बॉईल करते हुए मुझे दस मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम चावल को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसमें एक कनी रह गई है, तो अब हम इसे छान लेंगे। ये देखिए चावल मैंने छान लिए है। इसे अब हम साइड में रख देंगे और दूसरे बर्तन में हम गुड़ डालेंगे और इसके साथ ही हम इसमें दूध भी ऐड कर देंगे। गुड़ को हमें मेल्ट होने तक अच्छे से पका लेना है लो फ्लेम पर। तो ये देखिए गुड़ को हमने अच्छे से मेल्ट कर लिया है लो फ्लेम पर। तो इसे भी हम एक दफ़ा छान लेंगे ताकि इसमें जो भी गंद, जो भी कचरा होगा वो निकल जाएगा। ये देखिए इसे मैंने छान लिया है। इसको अब हम रख देंगे साइड में। इसके बाद देखिए ये मैंने चूल्हे पर बर्तन चढ़ा लिया है। अब हम इसमें ये घी डाल देंगे। घी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें नारियल ऐड करेंगे, बादाम ऐड करेंगे, किशमिश डाल देंगे और ये लौंग भी हम इसमें डाल देंगे और ये पीसी हुई इलायची भी हम इसमें ऐड करेंगे, क्रश की हुई सौंफ भी इसमें ऐड कर देंगे। इन सभी चीज़ों को हम हल्का सा फ्राई करेंगे। तो देखिए ये हल्का सा फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें ये गुड़ जो हमने मेल्ट किया था उसे हम ऐड कर देंगे।
तो गुड़ की चाशनी इसमें ऐड करने के बाद हम इसमें चावल डाल देंगे। तो ये चावल को हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। तो याद रहे, हल्के हाथों से हमें चावल को चाशनी में मिक्स करना है, वरना आपके जो चावल है वो टूट भी सकते हैं। तो ये अब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं तो हम इसकी लीड बंद करेंगे और पहले हम इसे पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और पाँच मिनट बाद हम इसे दम दे देंगे। तो पाँच मिनट मैंने चावल को मीडियम फ्लेम पर पका लिया है। अब हम इसकी लीड नहीं खोलेंगे। अब हमें गैस की फ्लेम लो कर देनी है और लो फ्लेम पर हम इसे पंद्रह मिनट दम दे देंगे। चावल को दम पे रखे हुए हमें पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हमारे gur wale chawal बनकर तैयार हो चुके हैं। तो हल्के हल्के हाथों से पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे डिश आउट कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बने हैं, इसका एक एक दाना अलग हो रहा है। तो बहुत ही मज़े के और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे ये gur wale chawal बनकर तैयार हो चुके हैं। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी पसंद आने पर मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे वन टाइम सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं, क्योंकि ये आपकी तरफ से हमें मिलने वाला एक प्यारा सा इनाम होता है। तो मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।